हेलो गुद मॉर्निंग एवरिवन आयम सर्जिता श्रिवास्तव फ्रॉम महात्मा गांधी सिक्षन संस्थान नाव आम गोईंग टू टीच हिंदी व्याकरन स्टेंडर फोर्थ बच्चों आज मैं आपके पाथे पुस्तक पाथे पुस्तक से अभ्यास के प्रस्न समझाने जा रही हूँ वाक्य मैंने आपको पहले भी समझाया था बच्चों कि वाक्य किसे कहते हैं यह अभ्यास जो है वाक्य पर ही आधारित है तो पहले आप एक बार रिवाईज इसको कर लो पुन्डाविर्ति कर लो कि वाक्य किसे कहते हैं सब्दों के सार्थक समुग को वाक्य कहते हैं वाक्य के दो अंग होते हैं बच्चों उदेश से और विधे उदेश से किसे कहते हैं कि वाक्य में जिसके बारे में कुछ कहा जाए उसे उदेश से कहते हैं और विधे वाक्य में उदेश से के बारे में जो कुछ भी कहा जाता है उसे विधे कहते हैं तो ये मैंने आपको पहले भी पढ़ाया था बच्चों आज मैं इसी पाथ का अभ्यास के प्रस्ण जो है उसे मैं बना कर दिखा रही हूँ वो आप ध्यान पुरवक देखें कि कैसे आप वाक्य को बनाएंगे जैसे यहाँ पर पहला प्रस्ण दिया हुआ है कि नीचे दिये गए सब्द समूहों में सार्थक वाक्य बनाओ यहाँ सब्द समूह दिया हुआ है खाता मैं खाना हूँ अब इसको वाके बनाएंगे तो क्या लिखेंगे कि मैं खाना खाता हूं ये सही सार्थक वाके बनेंगे फिर खौ में देखिए बच्चों कि कल गया था बाजार वह तो ये सही नहीं है इसके लिए क्या बनेगा कि वह कल बाजार गया था इस तरह से हमने बनाया फिर यहां तिसरा में है रानी और नीता है सहलिया तो यह क्या बनेगा बाग के रानी और नीता सहलिया है सहलिया है और सब के बाद यह पूर्ण विराम का चिंदी पड़ेगा अब है पतंग आओ उराएं तो बनाओगे क्या बच्चों आओ पतंग उडाएं तो ये सार्थक बाक्य बनता है अंगा में देखिए मेरी है बिमार गुरिया तो मेरी गुरिया बिमार है अब ये सार्थक बाक्य बन गया अब दूसरा प्रस्ण है आपका बच्चों कि उडेश से तथा विधे अलग अलग करो अब यहाँ पर ये कॉलम दिया हुआ है उडेश से और विधे का अलग और यहाँ पर ये वाक्य दिया हुआ है कि गंगा एक पवित्र नदी है इसमें से कौन सा उडेश से है और कौन सा विधे है उडेश से मैंने समझाया है कि वाक्य में जिसके बारे में कुछ कहा जाता है वह उडेश से कहलाता है तो यहाँ देखिए गंगा एक पवित्र नदी है तो गंगा के बारे में कहा जा रहा है यह एक पवित्र नदी है तो यह एक पवित्र नदी है यह विधे हो गया उसी तरह से खौब में बच्चों देखिए कि दीपा वली दीपों का तेवहार है इसमें दीपा वली क्या हो जाएगा? उदेश हो जाएगा दीपा वली उदेश हो गया और दीपों का तेवहार है यह विधे हो गया फिर गौव में देखिए गौव में है सेर जंगल का राजा है इसमें सेर और जंगल का राजा जंगल का राजा है सेर के बारे में कहा गया है फिर दादी दादा दादी बूढ़े हो गया इसमें दादा और दादी इसमें उदेश है और बूढ़े हो गया विधे है उसके बाद है अंगा में कि मैं चौथी कक्षा में पढ़ता हूं तो मैं सब्द जो आ गया यहां पर यह उदेश हो गया और चौथी कक्षा में पढ़ना जो हो गया वह इसका विधे हो गया मैं पढ़ता हूं तो इस तरह से आपने देखा है कि उदेश से और विधे को कैसे अलग किया गया अब बच्चों यहां कुछ तिसरे प्रस्न में है कि नीचे कुछ उदेश से दिये गया है उनके आगे विधे भरकर वाक्के पूरे करना है आपको तो यह आप यहां पर को में देखिए पहार बहुत उचा है एक बना कर दिखाए गया है तो खो में आप लिखिएगा क्या कि लड़की यहां उदेश से दिया हुआ है अब उसके लिए आप विधे भरेंगे तो खेल रही है खेल रही भर दिये तो विधे हो गया तो लड़ हो गया अब है चार में प्रस्ण कि नीचे दिये गए वाक्कियों में उचित उदेश से भरो यानि कि यहां पर विधे दिया हुआ है तो आपको इसमें उदेश लगाकर इसे सार्थक वाक्य बनाना है अब यहां पर को में हैं मोर हमने डाल दिया मोर बहुत सुंदर है आप लिख सकते हो गेंद भी गोल हो सकती है और घौ में है उसका नाम राजन है तो इस तरह से हमने यहां पर उद्देश से भर के इस वाक्यों को सारत्यकित बना दिया अब बच्चों एक और प्रस्न आया यहांपर ये खेल खेल में आपको इसको बनाना है बीना मात्रा वाले नाम सब्द लिखना है यहाँपर एक फूल तो एक फूल में क्या हो जाएगा बीना Missupa का कमल एक एक जानबर, मगर, एक रितू, सरद, एक पेर, बरगद, एक सरीर का अंग, कमर, एक मसाला, अदरक, एक वाहन, बस, और एक सबजी, एक सबजी में परवल. यह सब जो यहां पर देख रहे हो, आप लिखा हुआ, इसमें कोई मात्रा नहीं है, बिना मात्रा के यह सब्द बने, तो इसे आपको खेल-खेल में आप सब्द बनाना सिख जाएंगे, फिर है, दूसरा यहां पर है, बच्चों, तुकबंदी करके कभिता को पूरा करना है, तो यहां पर ही आप कभिता लिखा हुआ है, छोटे-छोटे बच्चे आते, पेरों पर चड़कर उधम मचाते, अब यहां पर मैंने उधम यह मचाते सब भर दिये, फिर कच्ची-कच्ची अंबी खाते, अंबी, छोटा-छोटा आम जब होता है, उसी को कहते हैं, टिकोला जिसको कहते हो, हस्ते हस्ते गाने गाते, माली डंडा लेकर आता, बच्चों पर वो खूब चिलाता, बच्चे उसकी एक न सुने, तुम रोको तो तुमको जाने, इस तरह से तुकबंदी करके इस कविता को पूरा कर दिया गया, इसी तरह से आपको जब भी कोई वर्क मिल करने के लिए, तो आप ध्यान पूर्वक इसे पढ़ कर आप इसे बनाओगे, तो आज अभ्यास का प्रस्न पूरा होगे, अब अगले वीडियो में हम अगले पाठ को पढ़ेंगे, धन्यवाद